वा जोहार साथियों मैं हूँ अजय गोटे और लेकर आया हूँ आज के वीडियो में गोंडी भासा सीखने के लिए आप सभी के लिए तीन नए पीडियेप उन पीडियेप को कैसे डाउनलोड करना है या जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिए और लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तो चलिए साथियों बात करते हैं हमारे सबसे पहले पीडियेप की दोस्तों इस पीडियेप का नाम है Parts of the Body in Gondi Language और इस पीडियेप में आप पाएंगे 70-75 हमारे सरीर के अंगों के नाम गोंडी भासा में बात करते हैं हमारे अगले पीडियेप की तो इस पीडियेप का नाम है Gondi भासा सीखें इस पीडियेप में आपको सबजीयों के नाम, घरेलू अस्तूओं के नाम, पेड़ पौधों के नाम और विभिन प्रकार के क्रियाएं जो रोजाना प्रियोग की जाती है उन क्रियाओं को Gondi में कैसे कहते हैं, सीधे सब्दों में कहें तो क्रियाओं के साथ में एक वाक्य का उधारन देकर समझाया गया है तो अगर आप Gondi भासा सीख रहे हैं तो इस पीडियेप को एक बार जरूर आपको देखना चाहिए या अगर आपके घर में कोई बच्चे हैं तो उनको आप छोटे छोटे वाक्य, छोटे छोटे सब्दों के अर्थ Gondi भासा में इस पीडियेप से देखकर सिखा सकते हैं बात करते हैं साथियो हमारे अगले पीडियेप की तो इस पीडियेप में आपको जंगली जीवों के नाम, पालतु पसुओं के नाम, छोटे मोटे कीडे मकोडों के नाम और पानी में रहने वाले जीवों के नाम फोटोस के साथ में आपको बताया गया है इस PDF को भी आपको एक बार डाउनलोड करके देखना चाहिए तीनो PDF के लिंक्स आपको हमारे चैनल के डिस्क्रेप्शन में मिल जाएंगे वहां से आप इन PDF को डाउनलोड कर सकते हैं इन PDF को बनाने में जितनी मेहनत लगी है इसके लिए साथियों एक लाइक तो बनता है और चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करना न भूलें ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को सेयर करें और ऐसे साथियों तक महुचाएं जिन्हें गोंडी भासा सीखने के लिए कोई मदद नहीं मिल पाती तो चलिए साथियों मिलते हैं अगले वीडियो में नए गोंडी भासा के सब्दों और वाक्यों के साथ में तब तक के लिए सेवा जुहार